पिछले एपिसोड में आपने देखा, इरेंगल में The Golden Man आकर जितनी भी प्रोपर्टी थी वो खरीद लेता है, पर वो सबसे बड़े गेंग्ष्टर, काला The Gangster की प्रोपर्टी नहीं खरीद पाता, क्योकि काला उसको सिफ फेक्टरी बेच देता है, पर सवाल ये है कि, क्या The गोल्डन मैन, रियल में PUBG का सबसे अमीर आदमी है, उसके पास डायमंड आशिया से लेकर डायमंड प्लेन तक था, और मिरामार की गोल्डन मिराडो भी उसने 4 क्रोड यूसी देकर खरीद ली थी, पर कहिते हैं न, कभी न कभी शेर को सवासेर टकर दे ही जाता है, कुछ दिन गोल्डन मैन के पास है, उससे कई ज्यादा इस डायमंड वूमन के पास है, अब स्टोरी के इतने मज़े मतलो, खुद ही देख लो, मैं Glock Gaming चैनल को सब्सक्राइब करके आया, क्योंकि ऐसी ऐसी वीडियो और भी देखनी है मुझे, अगर तुमको भी देखनी है, तो सब्स आती हुई थी, तो तुमको तो पता ही होगा, विकेंडी एंसानों कि जितने भी प्रॉपर्टी है, वो मेरी है, अभी मैं रैंगल आई हूँ, यहां के बाहर में कुछ बताओ, यहां भी आपकी तरह एक बहुत अमीर आदमी है, उसका नामक दी गोल्डन मैन, उसने रैंग और काला दी गैंक्स्टर से, काला दी गैंक्स्टर के पास तो मैं ले चलूँगा, आपको पर दी गोल्डन मैन अभी इरैंगल में नहीं है, ठीक है, चलो उसके पास, काला दी गैंक्स्टर के पास तो मैं ले चलूँगा, आपको पर दी गोल्डन मैन अभी इरैंगल में न अरे ये चमिया कोन आ रही है भाई कई उस अमेर लोइंडे की लोगाई तो नहीं ना लगतो ये भी अमेरी रही है गाड़ी तो देखो इसकी ओ तेरी डायमंड ड्रेस पैन रखिये इसने तो ओ मैडम जी कैसे आना हुआ काला दी गैंग्स्टर की अवैली पर आप उस गोल्डन मैन की वाइफ हो गया नहीं मैं किसी की वाइफ वुफ नहीं हूँ मैंने तो बहुत सुना आ तुमारे बारे में विकेंडियन सारक में तो तुमारी चर्चे चलते हैं तो आप कहां से हो और यहां पर किसली आई हो आएम दे रिचेस गर्ल अफ पबजी उस गोल्डन मैन के पास तो गोल्डन की चीज़े हैं मेरे पास तो सब डामन का है और रॉयल गाडिया है जो किसे के पास नहीं है नहीं है हो क्या राय मैं कहीं दुरों से देख रहा हूं सारे अमीर लोग इरेंगल में आत्मा की तरह भटक रहे हैं सारी प्रोपटी खरीद ली इरेंगल की तुमको नहीं पता पपजी के अपडेट के बाद नए-नए विल्लिंग्स बनेंगी यहां इसका मतलब प्रोपटी की कीमत भी दो से तीन गुना हो जाएगी अच्छा तो ये माजरा है मेरे पास पैसा है तुमारे पास पावर मेरे साथ पार्ट्रशिप कर लो करोड़ यूसी का बिजनेस होगा डिली का इसको क्या करना होगा कुछ जादा नहीं बस जो बीच में आएगा उसको रास्य सहटाना है प्यार से या हतियार से मुझको एक शर्ट पर मनजूर है अगर 50-50 के पार्ट्रशिप करो तो डन ये तुमको पूरी लिस्टे देगा इसके साथ जाकर सारे काम कर देना ठीक है हो जाएगा चलो मैं वो काला तो बहुत काम का निकला सारी प्रोपर्टी खरीदली बस गोल्डन मैन की बच गई उस गोल्डन मैन के साथ मीटिंग फिक्स करो उसको भी देखते है कितना अमी रह वो मैंने वो भी पता लगा लिया था वो इरेंगल आ चुका है उसकी काला दी गैंक्स्टर के साथ लड़ाई भी हो गई पर क्यूँ उसने पांच करोड यूश्ची में फैक्टरी बेच दी थी अब फिर वापिस कबजा कर लिया फैक्टरी पर और ना उसको यूश्ची दे रहा ये काला दी गैंक्स से तो बहुत चालक निकला चले आज हमें उस गोल्डर मैं से मिलने जाना है हाँ चलो आईए मिस्स ब्लोजम आईए तुमको मेरा नाम कैसा पता चला दी गोल्डर मैं को सब पता है नाइस जोक बट मेरा नाम ये है ही नहीं नाम वाम छोड़ो काम की बात करो मैंने सुना है कि काला दी गैंस्टर के साथ पार्टनर्शिप कर ली है तुमने तुमको उससे कुछ लेना देना नहीं है तुम बस ये बताओ अपनी प्रॉपरटी बेज कर यहां से दफ़ा होने का क्या लोग है मुझे सारी प्रॉपरटी के पाँच गुना यूसी दे दो मैं यहां से चला जाऊंगा पाँच गुना? दिमाग तो ठिकाने पर है ना? तो तुमने क्या सोचा? इतनी असानी से सब चीज मिल जाएगी तुमें मिस डाइमांड या मैं बोलूं रिचस गर्ल ऑफ पबजी तुमारे जितनी यूसी की गाड़िया है न उससे महंगी तो मेरी ड्रेस है समझा? रही बात पाँच गुना यूसी की तो सुन ये मत सोच की लेटी है तो डर जाएगी दे दो इसको जितनी यूसी चाहिए और निकल अभ यहां से हाँ दे दो यूसी मैं तो अभी अपने डाइमर प्लेन में बैठ के चला जाऊंगा और हाँ जाते जाते एक बात और ये टिक टॉक टक टॉक बनाना ना छोड़ दे अच्छा नहीं लगता गोल्डेन ड्रेस पहन कर ये मुझरा करते हुए निकल अभ सुनो काला दी गैंक्स्या के पास जाओ और उसको बता दो इरैंगल से गोल्डेन मैन भाग गया है अब हमारे बेच कोई नहीं आएगा और वो बात भी बता दे न जो मैंने तुमें पहले बताई थी जी ठीक है मिश्टर काला दी गैंक्स्टर सुनो अब इरैंगल में कोई नहीं है जो उनकी टकर लेशके इरैंगल में क्या फिर तो पूरे पपजी में नहीं है इनसे अमीर जितने युसी की तुमारी फैक्टरी थी वो भी अब हमारे अंडर में है क्योंकि उसके युसी भी हमने दिये हैं मैं फैक्टरी किसी को नहीं देने वाला लाओ फिर 5 करोड के 5 गुना 25 करोड युसी दे दो और फैक्टरी ले लो अब तुम मुझे बताओगे मैं क्या करूँ मैंने सिर्फ 50-50 के पार्टनर्शिप की थी बिजनस की फैक्टरी के नहीं अपने डायमेंड वोमन को बता दे ना ये बात ठीक है वो तो तुम्हारे 50 परसेंट में सिर्फ काट लेंगे और तुम्हारे जान के लिए बता दे सूपका गैंश्टर के साथ भी हमने पार्टनर्शिप कर लिया है चलता हूं अभी फिर मिलते हैं अरे ये तो भाग गया चलो कोई नीश को तुम्हें बाद में देख लूँगा तुम लोग जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करके जाना आदिस ज्यादा लोग ना वीडियो देखकर भाग जाते हैं सब्सक्राइब का बटन नहीं दबाते सब लोग जिसको गाड़ा दी तो यार वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद इंस्टागराम पर फॉलो जरूर कर ले ना यार बहुत जल्दी हमारे टैन के होने वाले हैं तो टैन के करा तो फिर स्वाइप बाला खोल जेगा अपना भी फिर तुम्हारे वीडियो स्वाइप डाला करेंग शाथ फालो कर लो इंस्टागराम पर और वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर करनी ये वीडियो लाइक जरूर करनी रूच लाइक तो करना है और प्यारा स्जौन कर लाइक जा सब्सक्राइब करवाओ यार बहुत जल्दी हमारे 3,000,000 सब्सक्राइबर की फैमिली कंपलीट होने वाली है जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करवाओ बहुत सारे लोग यार वीडियो देखे बाग जाते हो सब्सक्राइब भी कर लिया करो देखे लोगर आटे लोग सब्सक्राइब भी सिक जल्दी जल्दी एंको dengan कृनों 만ब भी भी सारा ऑते हैं ई हैंट एंगूचन कर दोब्सक्राइब पाट प्रिंस सब्सक्राइब बाट्लो Flip